बदलने के लोग तो आ रहे हैं लेकिन उस नोट के दर्शन आपको करवा रहे थे हैं वो 2000 का नोट कैसे है कविता हमार सा जड़ी है मुंबई से ही है कविता कविता आप वो नोट एक बार दिखाएं दर्शकों को ताकि जब वो जाएं तो उनको पहले ही टीवी स्क्रीन से द सुना लाइब शुरू है क्या कविता आपको साथ है शायद थोड़ा टेकनिकल प्रॉब्लम है लेकिन इस बीच संतोश के पास सलते हैं जहां से फैंसला हुआ यानि के दिली में संतोश आप अगर आप देखे तो बैंक से त्यारी तो कर ली है आपने जादा भी लिया होग नो डाउट बैंक्स के अंदर जाके और विवस्ता भी देखी होगी बैंक तो कहेंगे कि ठीक हम त्यार है क्या सिचुएशन वैसे दिख रही है लोगों के भीड़ बढ़ रही है एकदम से संतोष जिहां अभी आप बैंक के बाहर ही होंगे अभी तक लोगों के कितने भीड़ रहे है लोगों के चली ठीक है पहले आपके वापिस आता हूँ श्याद आपसे तोड़ा वास में दिखकत है लेकिन कविता के बास चलते हैं जो आपको 2000 रुपे का नया नोट दिखाने वाले है कविता पहले 2000 रुपे का नया नोट के दर्शन करवा दीजिए लोगों को ताकि स्क्रीन से उनको पता लग पाए कि 2000 रुप ऐसा होगा और आपने भी एक्स्चेंजी करवाया होगा कोई ज़्यादा मुश्किल तो नहीं हुई क्योंकि कई सारे जो लोग अंदर गए हैं सुबस साथ बजे से लोग यहां पहुँच गए थे अलकि बैंक आट बजे खुला कर्मशारी आ गए थे काम शुरू हो गया था लेकिन एक्स्चेंज के लिए फिलाल मुश्किले आ रही हैं ये विड्ड्रावल अगर आपको करन पांसो की नए नोट अभी भी बैंक में नहीं पहुंचे हैं दो हजार की नोट आपके हाथ में आएगी तो कुछ ऐसी दिखाई देगी काफी ज़्यादा चौड़ी नहीं है सबसे खास बात इस नोट की जो मुझे लग रही है वो यह कि यह बहुत ब्रॉड नहीं है काफी लंबी सी नोट है कलर काफी ज़्यादा अच्छा है लोगों के हाथ में कही यह फिल दे रहा है कि इंडियन करेंसी से जो पुरानी करेंसी जो यूज़ की होगी उससे नया फिल जरूर होगा इसी के साथ जो इसके नदर ट्रैकिंग सिस्टम है यह लोगों को कही ना कई इसमें डेफिनेटली वो उनको अच्छा लगने वाले लेकिन कई लोग परेशान भी हैं उनसे बात कर लेते हैं सर आप बताइए कि आप बैंक में गये और क्या दिक्कत पेश रहे हैं तो आदे घंटे से पीछले खड़ा रखाया दे एक्षेंज काउंटर शुरू होगा बट तिल नाओ दे नो एक्षेंज काउंटर शुरू होगा परिशानी यह है के भी तक एक्षेंज काउंटर खुला नहीं है विड्रावल कीजे डिपॉजिट कीजे सबसे खास बात यह है कि अगर आप दो लाग से जादा डिपॉजिट कर रहे हैं तो आपको अपका केवाई सी ला रहा है इसी के साथ अगर आपको एक्षेंज करना है तो लोगों को यहाँ पर आइडेंटिटी प्रूफ लाना है अधर्वाइस कई लोग ऐसे भी जो हैं जो यहाँ से वापस लौट रहे हैं अपने सिर्फ आडेंटिटी प्रूफ लाने के लिए लाइन में ही लोगों को फॉर्म दे दिये गए थे लोगों ने लाइन में ही फॉर्म फिल कर लिए और बड़ी असानी के साथ लोग विड़्ावल और डिपोजित तो फिलाल कर पा रहे हैं एक चीज में आपसे जानना चाहता हूँ जब हम फॉर्म भर रहे हैं कि 500 का नोट हमको बदलना है या फिर 1000 का नोट हमारा बदल के दे दीजिए उसमें ये ऑप्शन है बैंक अपनी आपसे 2000 रुपे का नोट आपको दे रहा है या फिर 500 के बदले में ही 500 का नोट बदल के दे रहा है और 1000 के बदले में 2000 रुपे दे रहा है देखेंए शायद इस वक्त वही इस्तिती क्लियर नहीं है और इसलिए लोगों को काफी ज़्यादा वेटिंग रखा जा रहा है एक्सचेंज काउंटर शुरू नहीं किया गया है क्योंकि 500 रुपे के नोट फिलहाल अभी तक इने दिये नहीं गये हैं जी सक्ष्ट को 10,000 रुपे विड्रॉ करने थे उसे 2,000 की ये 3 नोट दिये गये और 100,000 रुपे के चेंज दिये गये हैं 500 रुपे का नोट अभी नहीं दिया गया और यहीं वज़़ा है कि जो लोग है उन्हें वेटिंग भी रखा गया है मनल एक्षेंज करना चाहरे हैं उन्हें 2,000 रुपे के इस तरीके से नोट दिये जा सकते हैं लेकिन आधे गंटे पहले से लोग जो हैं बैंक के अंदर गये हैं एक्षेंज जैसे हमने बाद भी कराई लोगों से एक्षेंज करने वालों को काफी लंबा इंतजार करना पड़ जो लोग विड्रॉ कर रहे हैं उन्हें 2,000 रुपे के नोट दिये गए हैं और इसके साथ 100,000 रुपे के जो नोट है वो दिये गए हैं 500 रुपे के नोट अभी तक नहीं है ऐसा लोगों का कहना है कविता कोई टेलर मशीन तो नहीं लगी होगी यह कैश काउंटरी है जहाँ पे बैंकों के अंदर हमकों जाना होगा और लाइन में लगके नोट को बदलवाना होगा अब बिल्कुल कुछ लोगों ने विड्रॉब भी किया उनसे भी बात कर लेते हैं सर आपका नाम बताईए और ये भी बताईए कि अंदर विड्रॉब की प्रक्रिया क्या थी आपने चेक के जरी विड्रॉब किया लाइन कैसी थी किस तरीके समा का महिश पुरॉइद मेरा नाम है और अंदर जाके मैंने तुरंत टोकन लिया उन्होंने टोकन प्रोवाइड किया और उसके बाद अलग अलग विंडोस थे चेक डिपोजिट्स के एक्स्चेंज के और विड्रॉब के तो मुझे थोड़ी दिर बिठा और तुरंत ही मुझे बोला दिया तोकन के साथ और इमिडिटली कैश विड्रॉब हो गया मेरा आपने दस हजार विड्रॉब किये हैं हम देख भी पाने कि तीन नोट आपको दो हजार की दी है बाकी 100 रुपे की करेंसी दी हुई है क्या आपने उनसे पूछा कि 500 के नोट अविलेबल थे उनके पास नए नोट या नहीं जी हां मैंने पूछा मुझे डिनोमिनेशन संदेट्स की चीए थे लेकिन उन्होंने बोला कि कल से एटियम्स में अविलेबल हो जाएंगे ठीक है वो उन्होंने बताया 500 के नोट यहां पर और यह भी कहते हुए नजरा है कि 500 के डिनोमिनेशन इस कविता शुक्रिया सबसे पहले नोट के दर्शन करवाने के लिए 2000 का और जी बिजनस सबसे पहले लोग तो ऑन लाइन और आफ लाइन के जरी आपको सिर्फ पिक्चर दिखा रहे हुए हमने आपको रूबरू नोट दिखाया बकाइदा जो भी अभी एक्सचेंज होके आय है और सबसे पहले तस्वीरे आपने जी बिजनस पर ही देखी है कविता शुक्रिया एक पूरी प्रोसेस में यह है कि आधार काड और पैन काड जरूर लेकर जाईएगा आप नोट बदलने के लिए जा रहे हैं आपको अभी तक क्लब करके दिया जा रहा है पुरानी करंसी में सो सो के नोट और कुछ पांसो के नोट दोजार के थोड़ी से दिक्कत पांसो के नोटों को लेकर आ रही है कि जातर बैंक पे पांसो के नोट अवेलिबल नहीं है एक और जानकारी हमको मिली कि एटीम में कल से आएंगे आज आपको बैंक में ही जाके कनवर्जन करवान लोग एक्सचेंज कराने के लिए पहुंचतो रहे हैं लेकिन इस वक्त मैं खड़ा हूं दिल्ली के डाग घर पर प्रधान डाग घर बोलते हैं आम तो पर और यहां पर देखिए लाइन इत्ती लंबी लग गई है सुबह से ही लोग इंतजार कर रहे हैं आठ बजे से पहले स सबके हाथों में नोट हैं सबके पास एक आईडी प्रोब भी है और सब यह चाह रहे हैं क्योंकि जल्दी से जल्दी जैसे ही डाग घर में पैसे आ जाएं और फिर उसके बाद फिर यह आठ बजे से अपने नोट को एक्सचेंज करा सकें लेकिन यहां पर डाग घर में और आप से जानना चाहेंगे यह पैसे आप बदलने के लिए आए हैं क्या बोला जा रहा है अब दस बेगा को बता करा देदे कितने बहुत बहुत परेशानी है परेशानी है डाग घर के द्वारा क्या बता जा रहा है बहुत जादा है चेंज की बहुत समस्य आ रही है अब यहां चारह जार चेंज कराने के लिए हम ख़़ए हूँ है तो यह तस्वीर आप देख पा रहे हैं डाग घर की जहां पर थोड़ी सी मुश्किल देखने को मिलने को कि पर्धान डाग घर ही दिली का भी नहीं खुला तसितना की नहीं वाब पाउन पु SP towns वेलotta म जब शेखने को कि बहुत समस्कार ही तक मिलने के लिए संवीर इस हम रहें आप छ़़ए हैं यह साथम शे तर ली समस्सिए बहुत समस्स्टाए हैं विए झीâr हैं उस जमस्टाथ हैं चटने समस्किल देखने हूई समस्स्कुल